सिरी शिवाय नमस्तु भ्याम जैश्री महाकाल सभी समस्याओं का हल एक लोटा जल आपके जीवन में कितनी भी बड़ी समस्याओं का समधान तुरंत हो जाएगा परमपूज पंडित जी ने अपनी सिव महापुरान की कथा में बताया है कि एक लोटा जल भगवान सिव को अर्पित करने से किन परकार से आपकी समस्याओं का समधान हो जाता है यह उम आपकी सभी मनोवांचित मनोकामना की पूरती हो जाती है चार परकार की समस्याओं के समधान के लिए आज हम यह आपको बता रहे हैं वह सभी उपाए यों किन किन समस्याओं के लिए और किन मनो कामना पूर्टी के लिए किस परकार जल चड़ाना है गुरु जी ने जो बताया है वह सभी हम आपको इस वीडियो के मादम से बताने की कोशिस करेंगे सबसे पहले बीमारी रोग नास के लिए आप किसी भी दिन रात के 9 बच कर 15 मिनट पर एक लोटे में जल रखकर उसमें एक आउला डाल लीजिए आउला उपलग धना हो तो आप आउले की पत्ती भी डाल सकते हैं और यदि आपके पास आउले की पत्ती भी नहीं मिल पा रही है तो आप आउले का पाउडर भी लोटे में जल के साथ डाल कर रख सकते हैं उस आउले के जल को लेकर रात के नो बच कर पंद्रा मिनट पर अपने घर में यदि सिव लिंग स्थापित है तो घर पर ही अन्य था अपने घर के नजदी किसी भी सिव मंदिर में चले जाईए और जो व्यक्ति बिमार है उसका इसमरॉड करके सिव लिंग पर वह जल चड़ करना है तीन दिन करने के बाद आप देखेंगे कि मरीज की बिमारी पूरी तरह से ठीक होने लगेगा और ये बिमार वेक्ति अस्पिताल में अड्मिट है तो ठीक होकर घर वापस चला आएगा दूसरा उपाई इस परकार है यदि आप बहुत करजा हो गये हैं उधारी खत एक लोटा ले लीजिए और उसमें जल भर लीजिए उसके पहले आपको एक काम करना है थोड़ा सा चावल भिगो कर कटोरी में रख देना है जिससे वह थोड़ा सा मुलायम हो जाए ध्यान रखिएगा चावल तूटा हुआ ना हो खड़े चावल को पानी में भिगो के रख कर पीश लीजिए यदि आपके घर में सिलवटा नहीं है तो मिक्सी में भी चावल को पीश सकते हैं उसके बाद पिसे हुए चावल को इस लोटे में जिसमें आपने जल रखा हुआ है उसमें डाल देना है इसके बाद आप हलदी ले लीजिए चाहे आप फड़ी हलद लेकर पीश लें या हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं और या पिसी हुई हल्दी भी आप लोटे में डाल दीजिए लोटे में जल डालने के बाद आपने पिसा हुआ चावल डाला पिसी हुई हल्दी डाल दी है अब आप इसे लेकर किसी भी बट ब्रिच के नीचे चले जा एक बार फिर से सुन लीजिए बटकेश्वर महादेव का नाम का इसमापती के लिए प्राथना करनी है यह उपाया आपको सो मौर के दिन प्राताकाल करना है कितने सो मौर करना है यहाँ आपको तीन सो मौर करना है हर सो मौर आपको इसी तरह करना है लोटे में जल डाल कर उसमें पिसाचावल PC हल्दी डाल कर बटकेश और महादेव का नाम लेकर बट बिरिच पर चढ़ा देना है मातर तीन सो मौर तक चढ़ाना है अब तीसरे सो मौर जल चढ़ाने के बाद आपको उस बट बिरिच का एक छोटा सा जड़ तोड़ लेना है और हमेशा उसे अपने पास रखना है यदि आपके पास धन की कमी है पैसा नहीं आ रहा है बहुत प्रयास करते हैं काफी मेहनत भी कर रहे हैं लेकिन धन की कमी है पैसों की कमी हमेशा बनी रहती है तो ऐसे में आप एक लोटा जल लेकर उसमें एक कमल का फूल डाल लीजिए और यदि कमल का फूल नहीं मिल पा रहा है तो आप उसमें एक कमल गटा भी डाल सकते हैं कमल गटा आपको हमेशा बहुत आसानी से मिल जाएगा किसी भी सूमवार की सुबा आप लोटे में जल और कमल का फूल या कमल गटा डाल कर सीलिंग पर चड़ा दीजिए मातर पांच सूमवार चड़ाने के बाद आप देखेंगे कि आपकी आमदनी में बृदी होने लगेगी आपको पैसे आने लगेंगे और कोसिस क reluctant कीईएगा कि पांच सूमवार जल चड़ाने के बाद भी जब भी सुमार को मौका मिले आप कमल वाला यहजल भगवान सियू को अर्पित करते रहिए भगवान सियू की किरपा से आपके पास धनकी कभी कमी नहीं रहेगी और यह आखरी उपाए जो हम आपको बताने जा रहे हैं इसे हमेशा नहीं करना है इसका प्रियोक सिर्फ एमरजनसी जैसे कि अचानक कोई बड़ी समस्या आ गई है तुरंत उसका निस्तरण होना जरूरी हो गया है उस समय यह उपाए आपको करना होता है उसके पहले आप से निवेदन है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर दें एक लोटा जल ले लीजिए उसके अंदर कुछ डालना नहीं है और हाथ में एक दाना चावल या एक दाना हरा मूंग लेकर बेल पत्री के पेड़ के नीचे चले जाएए बेल पत्री के पे आस पास कोई एक कंकर या पत्थर उठाकर बेल पत्री के पेड़ की जड़ के पास रख दीजिए कंकर रखने के बाद उस कंकर पर एक दाना चावल या एक दाना मूंग रख दीजिए और अपनी समस्या का कर स्री सिवाय नमस्तु भिहम कजब करते हुए उस कंकर पर जल चड़ा दीजिए आप देखेंगे कि दो से तीन घंटे के अंदर ही आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा स्री सिवाय नमस्तु भिहम जैसरी महाकाल एक बार पुना है आपको सरी बेदन है कि वीडियो को लाइक चैनल पर जो लोग पहली बार आए हैं वे लोग चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ साथ वेल आइकान आल पर अवश्ची क्लिक करें जिससे हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुच सके कमेंट बाक्स में स्री सिवाय नमस्तु भिहम जैसरी महाकाल अवश्ची लिखें